हेलो फ्रेंट सेन वल्कम बैक माई योट्यूब चैनल एयर एजुकेशनल हब तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक लेटेस्ट लाया हूँ जैसे कि आज डेट है आपका एक अगस्त ठीक है और एक अगस्त हो गया है यानि आपके झारखन कंबाइन के एक्जाम ह हुए लगबख तीन मैने का समय बीद चुका है और साथी साथ रिजल्ट आने के बाद से कांसलिंग को नहीं होते वह आई थिंग दो साथ दो मैने हो गया है तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि कांसलिंग के कोई भी डेट अभी तक लियर नहीं हुआ है अभी तक आप लो स्ट्रूइंट्स में यह प्रॉब्लम है और टेंशन भी है और नाराजगी भी है जर्खन कंबाइंट से कि अभी तक यहां पर कांसलिंग प्रॉसेस क्यों स्टार्ट नहीं किया गया है और यह नाराजगी जितने बच्चों में है उतना हम लोगों में भी है क्योंकि अभी हुई है मेरे जाक्षरन का माइंड से ठीक है कॉल के थू और उन से बात विचार में ये पता लगा है कि अगस्थ के पंदरा तारिक से पहले जो सकता है कि इस सपता कॉंसिलिंग ना भी हो ठीक है तो पैनिक नहीं होना है इस सपता nour grown को सकती है ठीक है तो यह भी हो सकता है कि 15 तारिक से पहले आप लोग का कांसलिंग हो जाए बट 15 तारिक तक कांसलिंग होने की संभावना है दूसरी बात जो सबसे इंपोर्टेंट है अगर मैं कांसलिंग को साइड करूँ अभी तो एक मोस्ट इंपोर्टेंट हैowski दूसरी नर्सिंग और सफामेठिकल आप पुछेंगे कि सर इसका एक्Zाम कब होना है तो पेपर है वह बी आपका अगस्त के महीने में ना होकर आपका September तक जा सकता है ठीक है जो फॉर्म फिलिंग है ये कंफर्म डिक्लेयर है कि आपका एक्जाम जो है इस बार अगस्त में ना होकर September में होने जा रहा है नर्सिंग को और पैरामेडिकल का इस वज़े से अपने आपको प्रिपेर कर लीजे आप September के लिए फॉर्म फिलिंग आपका अगस्त के मन्त में होगा और जो एक्जाम की महा है वो आपका September में होने जा रहा है ठीक है ये बिल्कुल क्लेयर कर लीजे जो उनकी बातों से मुझे पता लगा है वो बिल्कुल मैं आप लोग को यहां पर क्लेयर कर दू ठीक है तो कांसलिंग की डेट नहीं आई है तो परिशान नहीं होना है कांसलिंग स्टार्ट होगा एक सबसे बड़ा मैं गुजारिश करूँगा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वैसे इस्टुइट जिनका रैंक जादा हाई है जादा हाई रैंक का तो वो बच्चे कहीं और कोशिश कर ले एडमिशन के लिए बीएसी में कहीं और अडमिशन ले सकते हैं दूसरी बात मैंने बहुत बार सुना है यह ड्रॉप के बारे में तो मेरा आपसे प्रस्टनल उपीनियन है कि यह ड्रॉप ना करें अगर आपको लगता है कि जारखन का का परिच्छा देना है मुझे यही क्लियर करना है तो भी आप ड्रॉप नहीं लेकर आप 12 के बाद सीधा आप किसी भी कॉलेज में अडमिशन लीजिए वहाँ प्रिपेर करते हुए आप जारखन का पाइंड में अडमिशन ले सकते हैं ड्रॉप एर किसी भी प्रकार का ये एक अच्छा रिक्स नहीं है पहले के जमाने पर लोग बुला करते थे कि दो नाओ पर पैर रखोगे तो बिल्कुल गिरोगे अभी के टाइम पर जो सिशुएशन देखते हुए ये बिल्कुल सही है कि आप अगर दो नाओ पर पैर नह जाएगा नहीं है ऐसा नहीं है कि अगले साल बच्चे कम हो जाएंगे या नीट का जो पेपर होगा त्वा ट्विस्ट हो जाएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है डे बाइदे बढ़ते जा रहे हैं जितनी नागरता बढ़ती जा रही है उस इसाब से यहां पर बढ़ते जा रह है कि आप बिल्कुल यहां पर option ले रहे हैं कि नहीं हम एक साल ड्रॉप करेंगे ड्रॉप लेना कोई भी अच्छा बात नहीं है ध्यान दिजिएगा मैं फिर से कहा रहा हूँ ड्रॉप नहीं लेना है अगर आपको लग रहा है या फैमली बोल रहे हैं ड्रॉप लेने के लिए तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि एक बार आप मुझसे कॉल पर बात कर लिजिए मेरे से सजेशन ले लिजिए अगर आपको स्थीक लगता है तो आप आपका ओपिनियन सही होगा बट एक बार मुझे कंसल जरूर कर लिजेगा कि सब्सक्राइब ले या नहीं ले ठीक है तो चलिए यह बिल्कुल अपडेट था एक अगर्स्त का आज दिन का पहला टे है इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग का अपडेट दे देता हूं परिशा जोइन कर सकते हैं हमारा टेस सेरिस बैच मात्र 119 रुपे में ये कुछ समय को लिए लिमिटेड है एक सो नतीस रुपे में आप जोइन कर सकते हैं अगर मैं फोर्थ यहां पर अपडेट दे दूं कि जारखन कंबाइन 2025 के लिए न्यू बाप बैच जो है आपका जल्द ही लॉंच होने वाला है और बिल्कुल आप सभी को प्रिपरेशन के लिए एक अच्छा जगह मिलने वाला है ठीक है चली मिलते हैं आप सभी सिने शुडियों तते के लिए धन्यवाद जो भी चैनल पे नियों जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस क और हाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपका टेलिग्राम का लिंक गीवें ने वहां से जाकर आप टेलिग्राम जोईन कर सकते हैं धन्यवाद